नमस्कार दोस्तों, Kavita Yadav YouTube चैनल पर आप सभी का स्वागत है। हमारी तैयारी चली हुई है हिंदी विषय से संबंधित परीक्षाओं के लिए। हिंदी विषय से संबंधित परीक्षाओं की तैयारी हम हिंदी के संपूर्ण पाठ्यक्रम के आधार पर धीरे धीरे आगे बढ़ते हुए कर रहे हैं। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट न करते हुए आज की क्लास में करेंगे हम हिंदी गद्य विधाओं में आने वाले चंद्रगुप्त नाटक को। चंद्रगुप्त नाटक से कई बार परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं। पिछली क्लास में हमने हिंदी साहित्य के इतिहास के अंतर्गत ही सिद्ध साहित्य को कंप्लीट कर लिया था। हम संपूर्ण पाठ्यक्रम के साथ अपनी क्लासेस को आगे बढ़ा रहे हैं। तो जैसे कि साहित्य से रिलेटेड हम वीक में लगभग दो या तीन क्लास रख लेते हैं, फिर भाषा विज्ञान को भी साथ साथ कर लेंगे, व्याकरण को भी कर करते हुए चल रहे हैं। इसी तरह हम पिछले सालों के प्रश्न पत्रों को भी करते हुए चल रहे हैं। इस तरह हमारा सिलेबस जल्दी कंप्लीट हो जाएगा और एक एक साथ हमारा सिलेबस कंप्लीट होगा तो फिर हमें जब रिवीजन करेंगे तो परेशानी नहीं आएगी, ये क्वेश्चन किस टॉपिक से लिया गया है, तो हमारी प्रैक्टिस अच्छी हो जाएगी। इसी उद्देश्य के साथ हम अपनी क्लासेस को आगे बढ़ा रहे हैं। तो आज की क्लास में हम करेंगे चंद्रगुप्त नाटक, जो कि जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित एक प्रसिद्ध नाटक है। तो बढ़ते हैं फर्स्ट पॉइंट की तरफ। चंद्रगुप्त नाटक जयशंकर प्रसाद का प्रसिद्ध एक प्रसिद्ध रचना है, नाटक के रूप में उन्होंने लिखी है, जो कि इनका सन है उन्नीस सौ इकतीस। उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में इस रचना का प्रकाशन हुआ। कई बार सन पूछ लेते हैं क्योंकि ये चंद्रगुप्त द्वारा लिखा गया एक प्रसिद्ध नाटक है जो कि ऐतिहासिक कथाओं पर आधारित है। बढ़ते हैं मुख्य मुख्य बिंदुओं की तरफ, देख लेते हैं इस नाटक में कितने अंक है, दृश्य है, क्या है, जो परीक्षा में कई बार पूछे जाते हैं कि चंद्रगुप्त नाटक से संबंधित जो कथन है या कौन सा इनमें सही है, कौन सा सही नहीं है, या इसमें कितने अंग है, कितने दृश्य है, इस तरह छोटे छोटे पॉइंटों को हम समझ लेते हैं। बढ़ते हैं कुल अंक, कुल अंक की बात करें तो इसमें चार अंक है। कुल दृश्य, दृश्य इसमें छियालीस है। कुल गीत, गीत इसमें कुल गीत अगर पूछा जाए तो तेरह कुल गीत है, लेकिन जो गाए गए गीत है स्त्रियों द्वारा गाए गए वे है ग्यारह। चंद्रगुप्त नाटक के तीसरे अंक का प्रारंभ विपाशा नदी के तट से होता है। कई बार परीक्षा में पूछा जाता है कि किस नदी के तट पर तीसरे अंक का प्रारंभ होता है। बिल्कुल हमें एक एक चीज़ों को डेप्ट करते हुए चलना है, पता नहीं परीक्षा में एग्जामिनर किस तरह का प्रश्न दे दे, क्योंकि जो मुख्य बिंदु होते हैं, मुख्य तथ्य होते हैं, मुख्य मुख्य रचनाएं होती हैं, उनसे संबंधित अगर डीप में भी प्रश्न पूछा जाए तो वो इम्पोर्टेंट ही माना जाता है। तो तीसरे अंक में कुल दृश्य की बात करें तो दस दृश्य है। चंद चतुर्थ अंक में कुल दृश्य चौदह है। तीसरे में कुल दृश्य कितने हैं? दस, और चौथे में चौदह। यह नाटक इतिहास की तीन घटनाओं यानी अलक्षेन्द्र आक्रमण, नंदकुल की पराजय और सेल्यूकस का पराभव पर विभाजित है। यह नाटक कितने अंग, कितनी घटनाओं पर आधारित है? इतिहास की तीन घटनाओं पर। कौन कौन सी? एक तो अलक्षेन्द्र आक्रमण, एक नंदकुल की पराजय और सेल्यूकस का पराभव, इन पर विभाजित यह नाटक है। इस प्रकार आपको समझते हुए चलना है। हम कम समय में अधिक तथ्यों को करते हुए चलेंगे क्योंकि हम हमें एक बार अपना सिलेबस सिलेबस अच्छे से कंप्लीट कर लेना है ताकि हमारी परीक्षा की अच्छे से तैयारी हो पाए। हमारा टारगेट है EMRS और DSSSB की परीक्षाओं की तैयारी करना, परंतु केवल इन्हीं के लिए उपयोगी नहीं होगी ये क्लासेस। सभी जिस भी परीक्षा में TGT-PGT संबंधी प्रश्न पूछे जाते हैं या फिर NTA NET के अंदर भी ये चंद्रगुप्त नाटक को इंक्लूड किया हुआ है अलग से स्पेशल, तो जो बच्चे नेट की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी ये हमारी जो ये क्लासेज है ये लाभदायक सिद्ध होगी। और बिहार स्टेट की जो आगे परीक्षाएँ और होने जा रही है शिक्षक भर्ती परीक्षा में, उसमें भी चंद्रगुप्त नाटक को स्पेशल रूप से इंक्लूड किया हुआ है। तो बढ़ते हैं चंद्रगुप्त नाटक के पात्र को देख लेते हैं कि नाटक के प्रमुख पात्र क्या हैं। इस नाटक के प्रमुख पात्र कौन-कौन से हैं, सबसे पहले ही देख लेते हैं जिस ना, नाम से यह नाटक लिखा गया चंद्रगुप्त। चंद्रगुप्त नाटक का जो नायक है वह कौन है? वह चंद्रगुप्त है। नाटक का यह धीरोदात्त नायक है। इसमें निर्भीकता, निर्भीकता और विनयशीलता, आत्मविश्वास आदि गुण है। बढ़ते हैं अगला जो प्रमुख पात्र है वो है चाणक्य। नाटक का प्रमुख पात्र चाणक्य है। नाटक का ढांचा इसी मेरुदंड के समान खड़ा हुआ है। इसी नाटक का जो सारा का सारा ढांचा है वो चंद्रगुप्त के मेरुदंड के समान खड़ा हुआ है कि यानी कि चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त का जो गुरु रहे हैं चाणक्य जी, उन्हीं उन्हीं को मेरुदंड बनाया गया, यानी कि एक रीढ़ की हड्डी के रूप में यह पात्र हमें देखने को मिला है। बढ़ते हैं आगे। अलका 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 गांधार नरेश की पुत्री और आभीर की बहन है। अलका कौन है? गंधार नरेश की पुत्री और आभीर की बहन। राजकुमारी अलका साहसी, राष्ट्रप्रेमी, दयालु, गुणज्ञ और प्रधान नारी के रूप में यह उभर कर सामने आई है। और मालविका, मालविका एक नारी प्रधान पात्र है। सिंधु देश की बालिका है। कहाँ की बालिका है ये मालविका? सिंधु देश की। यह सामान्य व अशिक्षित होने पर भी स्वाभिमानी, संघर्षशीलता और आत्मोत्सर्ग की क्षमता से परिपूर्ण है। अगली जो पात्र है वो देख लेते हैं, कार्न कार्नेलिया। कार्नेलिया है ये यवन सेनापति सेल्यूकस की पुत्री के रूप में भारत भूमि पर अपना कदम रखती है। ये कई बार पूछा जा चुका है कार्नेलिया के संबंध में। बढ़ते हैं आगे। परवेत पर्वतेश्वर, पर्वतेश्वर है पंजाब का राजा जो पोरस के नाम से प्रसिद्ध है। बढ़ते हैं नेक्स्ट पात्र की तरफ। सिंहर्ण जो कि गौण पात्र है, परंतु चाणक्य, चंद्रगुप्त, अलका, आभीर आदि पात्रों का इस पर प्रभाव है तथा नाटक को प्रचलित करने की प्रधान कुंजी का कार्य करता है। सिंह सिंहर्ण ये प्रमुख प्रमुख पा, पात्र है। परवे पर्वतेश्वर, सिंहर्ण और अलका, मालविका, कार्नेलिया, चंद्रगुप्त, चाणक्य, ये सभी प्रमुख पात्र है। कई बार परीक्षा में पूछ लिया जाता है इनमें से चंद्रगुप्त नाटक का पात्र कौन है या कौन नहीं है। इनसे इनके अलावा और अन्य गौण भी पात्र है, वे इतने इम्पोर्टेंट नहीं है। इन्हीं में से कई बार परीक्षा में प्रश्न पूछे जा चुके हैं। आपको इनको तो बिल्कुल याद ही रखना है और अन्य पात्रों को भी आप देख सकते हो। जब आप नाटक की समीक्षा पढ़ोगे या नाटक का सार पढ़ोगे उनमें आपको अन्य पात्र भी देखने को मिल जाएंगे। बढ़ते हैं नाटक की समीक्षा पर कि एक बार हम थोड़ा सा ढांचा समझ लेते हैं, इस नाटक में क्या है, किस प्रकार की कथा कथानक के आधार पर यह लिखा गया है, किस प्रकार की कथा रही है। तो इससे संबंध अगर परीक्षा में जब बेसिक रूप से प्रश्न पूछा जाएगा तो हमें समझ आ जाएगा कि इस नाटक की विशेषता ये है या ये बात इसमें कही गई है, ये नहीं है। इस तरह हमें करना है। बढ़ते हैं आगे। नाटक का प्रारंभ तक्षशिला के गुरुकुल में युवकों के प्रारंभिक वार्तालाप से होता है। नाटक का प्रारंभ कहाँ से होता है? तक्षशिला के गुरुकुल के युवकों के पारस्परिक वार्तालाप से एक दूसरे से वार्तालाप कर रहे होते हैं। जो तक्षशिला के गुरुकुल हैं के जो युवक हैं, वहाँ से इस नाटक का प्रारंभ होता है। प्रथम अंक में अलशेंद्र का आक्रमण और नंदकुल का विनाश और संघर्ष से संबंधित समस्त पात्रों का प्रवेश दिखाया गया है। द्वितीय अंक में पश्चिमोत्तर सीमा प्रांत की राजनीति वस्तु स्थिति की स्पष्ट रूपरेखा प्रस्तुत की गई है। जल्दी जल्दी हम पढ़ लेते हैं इसकी समीक्षा को। दुराचारी फिलिस्पी के चंगुल से कार्नेलिया का उद्धार करके उसका अपना बन जाना, सूझबूझ और अपरिमित शक्ति के आधार पर सिकंदर को नीचा दिखाने में सफलता, विदेशी सेना की यथार्थ स्थिति की जानकारी चाणक्य को मिलना, चंद्रगुप्त का दोनों गणतंत्र गणतंत्र का सेनापति बनना आदि घटना इस नाटक में घटित होती हुई बताई गई है। ये जो घटनाएं है ये एक बार आप फिर से रिवाइज कर सकते हो कि ये ये घटनाएं हैं जो चंद्रगुप्त नाटक के दूसरे अंक में घटित हुई हैं। बढ़ते हैं आगे। मगध मगध समस्त कार्य व्यापारों का केंद्र पुनः बनता है। इसी नाटक के तृतीय व चतुर्थ अंक में चाणक्य द्वारा अपनी विद्या बुद्धि से चंद्रगुप्त को शक्ति संपन्न बनाकर नंद का विना सर्वनाश करना तथा चंद्रगुप्त को सभी प्रजावासियों द्वारा एक मत से राजा स्वीकार कर ले, लेना दिखाया गया है। तीसरे और चौथे नाटक में ये दिखाया गया है कि चंद्रगुप्त को राजा स्वीकार कर लेती हैं वहाँ की जनता, और जो कौन बनाता है इस इसको, इसके पीछे किसका हाथ होता है, उनके गुरु चाणक्य का, और घनानंद का विनाश हो जाता है। अंत में पर परवेश्वर के प्राणों का अंत होने तथा कल्याणी के आत्महत्या कर लेने से चंद्रगुप्त का राज्य निष्कष्ट हो जाता है और चाणक्य के प्रयास से छोटे बड़े सभी आंतरिक विद्रोह समाप्त हो जाते हैं। राक्षस व सुवासिनी, राक्षस भी इसमें एक पात्र है, सुवासिनी भी है, तथा चंद्रगुप्त व कार्नेलिया को परिणय सूत्र में बांधकर चाणक्य राजनीति से संन्यास ले लेता है और इसी के साथ नाटक का अंत हो जाता है। बिल्कुल शॉर्ट उसमें मैंने समीक्षा बताई है आपको कि इसके अंतर्गत कौन किस प्रकार की कथानक दिखाया गया है। आप अगर डिटेल से पढ़ सकते पढ़ना चाहते हो तो इस नाटक को पूरा का पूरा लंबा एक लंबा नाटक है, काफ़ी समय लग जाएगा। तो आप कहीं से भी अगर प्रोवाइड हो तो आप पढ़ना चा, चाहो तो आप इसको पूरा भी पढ़ सकते हो, क्योंकि जितना हम चीज़ों को पढ़ेंगे, जितना समझेंगे, उतना ही हमारा बेस क्लियर होता जाएगा। तो पूरा का पूरा नाटक पढ़ाना तो समझदारी की बात नहीं होगी यहाँ पर, लेकिन आपको मोटे मोटे तौर पर ये बता दिया गया है कि इस नाटक के अंतर्गत कौन कौन से मुख्य बिंदु रहे हैं और कौन कौन सी किस प्रकार की इस नाटक की समीक्षा रही है, मतलब कथा का सार रहा है। बढ़ते हैं आगे। प्रसाद जी द्वारा रचित चंद्रगुप्त नाटक मौर्य साम्राज्य के संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य के उत्थान तथा उस समय के महाशक्तिशाली राज्य मगध के राजा धनानंद के पतन की कथा का वर्णन करता है। इस नाटक में इस किसकी पतन के कथा का वर्णन कहा गया है, धनानंद जो ना राजा हुए हैं उनके। यह नाटक चाणक्य के प्रतिशोध तथा विश्वास की कहानी को प्रस्तुत करता है। क्या करता है ये ये पॉइंट इस तरह इसलिए दिए गए हैं क्योंकि परीक्षा में पूछे जाते हैं कि इस चंद्रगुप्त नाटक की इनमें से कौन सा की विशेषता नहीं है, तो नहीं है जब आ जाता है तो हमें इन पॉइंटों का बिल्कुल पता होना चाहिए कि ये ये बातें इसमें है या ये ये चीज़ें तथ्य इसमें प्रस्तुत किए गए हैं चंद्रगुप्त नाटक में। तो हर एक पॉइंट को सीरियस से पढ़ना है, ये नहीं है कि हाँ इसका तो हमें पता है ये है, क्योंकि मिलता मिलते जुलते ही पॉइंट डालते हैं परीक्षा में। इस नाटक में प्रेम तथा प्रेम के लिए दिए गए बलिदान को दिखाया गया है। क्या दिखाया गया है इस नाटक में? इस नाटक में प्रेम तथा प्रेम के लिए, लिए दिए गए बलिदान को दिखाया गया है। ऑप्शन में डाल देंगे अगर ये गलत करना होगा तो इस नाटक में प्रेम तथा प्रेम के लिए दिए गए बलिदान को नहीं दिखाया, इस तरह प्रश्न बना देते हैं, तो आपको बिल्कुल ध्यान से करना है। यह नाटक त्याग तथा त्याग से प्राप्त राष्ट्रीय एकता की कहानी को कहता है। यह नाटक क्या कहता है? त्याग तथा त्याग से प्राप्त राष्ट्रीय एकता की कहानी। बढ़ते हैं आगे। इस नाटक में पठनीय सरल भाषा हिंदी का प्रयोग किया गया है। किस प्रकार की भाषा का प्रयोग किया गया है? सरल भाषा हिंदी का प्रयोग किया गया है। प्रत्येक पात्र का सौंदर्य एवं चरित्र चित्रण सफलता से किया गया है। वहाँ का जो प्रत्येक पात्र का सौंदर्य और उनका चरित्र चित्रण बहुत अच्छे से किया गया है। सभी घटनाओं को एक ही धागे में पिरोने से यह नाटक पढ़ने में रोमांचक हो जाता है। एक के बाद एक घटना को विकसित किया है और दिखाया गया है। इससे जो पाठक होता है वो बोर नहीं होता और उनको उनको इंटरेस्ट जगता है कि आगे इस नाटक में क्या होगा या उसके साथ क्या होगा। एक के बाद एक घटनाएं जुड़ी हुई है। यही नाटक की एक सबसे सबसे अच्छी विशेषता होती है कि पाठकों को जोड़े रखना। बढ़ते हैं आगे। किसी भी लेखन की जो विशेषता होती है वो अपने पाठकों को बिल्कुल जोड़े रखना कि जब हम कोई कहानी या कथा बता रहे हैं तो पाठकों को का इंटरेस्ट जागे कि आगे क्या होने वाला है। यही एक सबसे अच्छी विशेषता है। नाटक का जो उद्देश्य है वो देख लेते हैं हम। इस नाटक के को क्या उद्देश्य रहा लिखने का। जिस प्रकार प्रसाद जी साहित्य रचना कर रहे थे उस समय देश का अप्रेश का शासन था। तो ये अप्रेश का शासन, ये गलत टाइपिंग हो गया था, इसके अप्रेश की जगह आएगा अंग्रेज। अंग्रेज, अंग्रेजों का आप ठीक कर लेना एक बार। अंग्रेजों का शासन था। जब प्रसाद जी नाटक की रचना कर रहे थे उस समय किसका शासन था? अंग्रेजों का शासन था। और अंग्रेज भारतीय सभ्यता संस्कृति को हीनता की दृष्टि से देखते प्रसाद जी भारतीयों में एक गौरवमय संस्कृति को याद दिलाकर एक नई स्फूर्ति का संचार करना चाहते थे। इसी, इसकी स्फूर्ति के लिए उन्होंने अपने गौरवमय इतिहास को साहित्य रचना का आधार बनाया। मुख्य पॉइंट है ये। पर गुप्त जी यानी कि जयशंकर प्रसाद जी का प्रसिद्ध नाटक है। यह एक प्रसिद्ध नाटक है, ये पहले बता चुकी हूँ। इनमें उन्होंने यह दिखाने का प्रयास किया गया है कि अयोग्य शासक द्वारा किस प्रकार देश को हानि पहुंचती है। अगर एक अयोग्य शासन शासक आ जाए देश में या राज्य में तो किस प्रकार पूरे के पूरे संपूर्ण देश में हानि की पहुंचती है। और प्रसाद जनतंत्र रखते हैं, जनता द्वारा चुना गया योग्य प्रतिनिधि ही देश को सही राह पर ले जा सकता है। यानी कि जो जयशंकर प्रसाद हैं उनके उनकी क्या मान्यता थी कि जनता द्वारा चुने गए राजा को ही राजा बनाना या उसके हाथ में ही शासन देना, जो जिस राजा को जनता स्वयं चुनेगी। उनकी मान्यता थी कि यही कारण है कि सर्वगुण संपन्न चंद्रगुप्त को उन्होंने जनता द्वारा मगध का सम्राट घोषित किया। सर्वगुण संपन्न जो राजा रहे हैं चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त को ही उन्होंने जनता द्वारा मगध का सम्राट घोषित किया गया। यही जयशंकर प्रसाद जी कहना चाहते थे कि जो सामान्य जनता द्वारा चुना गया राजा ही राजा होना चाहिए राज्य का। इससे ही देश का विकास होगा, अन्यथा देश की हानि हो जाएगी। अगर एक राज्य में एक किस प्रकार का राजा आ जाए, अयोग्य शासक आ जाए तो। इस प्रकार हमने चंद्रगुप्त नाटक से संबंधित उसकी समीक्षा को भी देख लिया, मुख्य मुख्य पात्रों को भी देख लिया, उसके अंतर्गत आने वाले मुख्य बिंदुओं को देख लिया और नाटक का उद्देश्य भी हमने कर लिया है। आप चाहोगे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके बता सकते हो कि मैम हमें इस टॉपिक से संबंधित वीडियो चाहिए, मैं उसी टॉपिक से संबंधित वीडियो लाने की पूरी पूरी कोशिश करूँगी। इसके बाद आगे नेक्स्ट क्लास में चंद्रगुप्त नाटक से संबंधित मुख्य प्रश्न उत्तरों को भी कर लेंगे हम। साथ साथ हम हम एक एक टॉपिक को, जैसे हमारा टॉपिक कंप्लीट हो जाता है, हम उसके प्रश्न उत्तरों को भी साथ साथ करते हुए चलते हैं, क्योंकि प्रश्न उत्तरों से ही हमारी समझ विकसित होती है और इस प्रश्न उत्तर को अधिक से अधिक प्रश्न उत्तरों को करने से ही हम एग्जाम में हम सफलता प्राप्त कर सकते हैं आसानी से। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट न करते हुए आज की क्लास को हम वीडियो को लंबा न करते हुए आज की क्लास को हम यहीं कर लेते हैं समाप्त। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। पढ़ते रहना, आगे बढ़ते रहना। थैंक यू, धन्यवाद।